नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरंत करें दोस्तों, बेल आइकन अवश्य दबाएं। लाई हूँ आपके लिए एक नई पुस्तक जिसका नाम है घुटन भरे घर। तो दोस्तों आप देख सकते हैं और इसके रचयिता हैं विनोद सिल्ला जी। तो आज मैं बात करूंगी इस पुस्तक के बारे में। यह एक लघु कविता संग्रह है, पेपर बैक में 2022 में प्रकाशित हुआ है। मूल्य दो सौ रुपये, पृष्ठ 120, आनंद कला मंच प्रकाशन भिवानी से प्रकाशित हुआ है। थोड़ा सा परिचय देना चाहूँगी आपको विनोद जी के बारे में। फतेहाबाद हरियाणा निवासी हैं। इन्होंने एमए इतिहास में किया है, बीएड किया है, अध्यापन करते हैं। नौ पुस्तकें इनकी प्रकाशित हो चुकी है, काव्य, लघु कविता, लघु कथा। तीन पुस्तकें इन्होंने संपादित भी की हैं और अनेक सम्मान मिल चुके हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर राष्ट्रीय फेलोशिप अवार्ड, लॉर्ड बुद्धा राष्ट्रीय फेलोशिप अवार्ड, ज्योतिबा फुले राष्ट्रीय फेलोशिप अवार्ड, हरियाणा प्रादेशिक लघु कथा मंच कैथल से सम्मानित हो चुके। बहुत सारे सम्मान इनको मिल चुके हैं। और अब मैं बताती हूँ, ये पुस्तक इन्होंने समर्पित किया मान्य माणक राम सिल्ला दादाजी को। और प्रकाशकीय में सुनीता जी ने लिखा है, सुनीता जी ने कहा है कि आनंद कला मंच प्रकाशन भिवानी के लिए अति हर्ष का विषय है कि हरियाणा प्रदेश के कवियों में निरंतर सक्रिय रहने वाले कवि एवं शिक्षक विनोद सिल्ला के लघु कविता संग्रह घुटन भरे घर का प्रकाशन आनंद कला मंच भिवानी से होने के बाद यह आपको हस्तलब्ध है। और इसकी भूमिका लिखी है सतपाल मुसाफिर हैं, ये गांव डाकघर चूली खुर्द, तहसील मंडी आदमपुर, जिला हिसार। ये कहते हैं, इन्होंने एक बहुत अच्छी घटना का जिक्र किया इसमें, ज़रूर मैं पढ़ना चाहूँगी उसे। सबसे पहले तो लिखते हैं कि घुटन भरे घर शीर्षक देखकर चौंकिए मत। उसके बाद इन्होंने एक जो इन्होंने लिखा है कि लोकतंत्र पर मंडराते काले बादल और रूप बदलती शोषणकारी ताकतों की ओर इसमें इशारा किया गया है। और जो घटना मैं बताने जा रही हूँ, उन्होंने बहुत अच्छा इन्होंने हमें बताया। इन्होंने लिखा कि मैंने पिछले दिनों मारवाड़ की ग्रामीण इलाकों की यात्रा की थी। वहाँ के हालात को देख देखकर कहा जा सकता है कि मारवाड़ हरियाणा से सौ साल पीछे चल रहा है। वहाँ एक तबका झुग्गी झोपड़ियों में बसर कर रहा है जिसे शिक्षा या आधुनिकता का पता भी नहीं है। शादी समारोह मृत्यु में केवल सजातीय लोग ही शामिल होते हैं। सभी जातियों के अपने अलग अलग मंदिर हैं। जातिवाद छुआछूत भी पांव पसारे बैठा है। बुजुर्ग की मृत्यु पर, यानी उसे काज कहते हैं, जो काज मतलब खर्च करने में बहुत सारे लोगों की घर जमीन तक नीलाम हो जाती है।
महिलाओं की हालात भी, उनकी हालात भी खस्ता है। महिलाएं चारपाई या कुर्सी पर नहीं बैठ सकती। सार्वजनिक स्थला, स्थानों पर भी उन्हें नीचे बैठा देखा जा सकता है। शादी के कुछ सालों तक तो वे अपनी सास से भी बात नहीं कर सकती। जो लोग खराब हालात के लिए पिछले कर्मों या किस्मत को दोष देते रहते हैं और वक्त या अलौकिक शक्तियों के भरोसे बैठे रहते हैं, वह निहायत ही कायर होते हैं जो संघर्ष की भाषा नहीं जानते। संघर्ष को समर्पित बुद्धिजीवी लोगों की वजह से ही समाज में सुधार आता है। बहुत अच्छा कहा। और सबसे ज़्यादा संघर्षशील हम लेखक ही होते हैं। आगे लिखते हैं कि कलम तलवार से भी ज़्यादा ताकतवर होती है। दुनिया में जितने परिवर्तन हुए कलम की बदौलत संभव हुए, क्योंकि कलम विचार को मजबूत करती है और विचार को मारना या दबाना आसान नहीं होता। आगे इन्होंने लिखा है कि घुटन भरे घर में वर्तमान समस्याओं को समेटने का बहुत अच्छा प्रयास किया। आत्मकथ्य में विनोद जी ने कहा कि कोरोना काल में बहुत सारे लोगों को घर में भी घुटन महसूस हो रही थी। कुछ लोग घर पहुंचने के लिए छटपटा रहे थे, घर से बाहर घुटन महसूस कर रहे थे। तो आपदा के दुष्परिणाम स्वरूप बेरोजगारों की पूरी फौज तैयार हो गई। ये तीन वर्ष दम घोटू प्रतीत हुए, ऐसा इन्होंने लिखा है। और अब मैं बताती हूँ इन, इनकी कविताओं में मुझे क्या लगा। कुल सौ कवि लघु कविताएं हैं इसमें, छः सात आठ दस पंक्तियों में समाई हैं। मुक्त छंद हैं, रूपक, उपमा, प्रतीक, मानवीकरण, इन अलंकारों का इन्होंने बहुत अच्छा प्रयोग किया है। क्रांति का स्वर उभरा है, ओज गुण की कविताएं हैं, राजनीति, धर्म, स्त्री विमर्श, बचपन को भी याद किया है, जल जंगल जमीन को लेकर चिंता जताई है, मजदूरों के प्रति भावुक हैं हुए हैं, प्रशासन को भी खूब लताड़ा इन्होंने। माँ, जीवन, शोषण, क्रांति, चौकीदार, स्वर्ग, पुस्तक, आदमी, भीड़, दिमागी दिवालियापन, सत्य, भ्रम, ये सभी विषय इसमें हैं। इन्होंने कहा है कि चुनाव के समय धर्म मजहब की बातें तो खूब होती हैं, लेकिन हक की बात नहीं होती। न्याय, एक कविता में इन्होंने लिखा है कि न्याय न्यायालय नहीं करते, समय करता है। और इन्होंने चरित्र के वृक्ष को सींचने की भी बात की है। अंतरजातीय प्रेम विवाह करने वालों का हुक्का पानी बंद करने वालों की भी भर्त्सना की है। घुटन भरे दिन, घर में भी चैन नहीं। तो आपको अभी मालूम हो गया होगा कि इनकी लघु कविताएं किस कलेवर की हैं। ओज गुण मुझे इसमें बहुत नज़र आया। मैं पढ़ना चाहूँगी इनकी कुछ लघु कविताएं। सर्वप्रथम तो मैं प्रथम पढ़ना चाहूँगी जिसका शीर्षक है चाहत, सरल कविता। कि तुम चाहते हो मुझे तो मेरे ऐब, मेरी लत, मेरे गुण, मेरे दोष भी चाहो। चाहो तो मुकम्मल चाहो, वरना चाहत का स्वांग ठीक नहीं, ठीक नहीं, ठीक नहीं।
और ये आ, मुझे बड़ा अच्छी लगी न्याय। दोस्तों कभी कभी हम सोचते हैं कि हमें कोई नहीं देख रहा, हमारे पाप पापों का हमें कभी भी फल नहीं मिलेगा, तो ऐसा हम गलत सोचते हैं। न्यायालय न्याय नहीं करते, न्यायालय न्याय नहीं करते, बल्कि सुनाते हैं फैसला, वो भी गवाहों व प्रमाणों की बिना पर। न्याय तो करता है समय, वो भी बिना गवाह बिना प्रमाण। तो मित्रों, समय से कोई नहीं बच सकता। और एक लघु कविता देखिए, शीर्षक लघु कविता घुटन भरे घर। दोस्तों, कभी-कभी सभी को महसूस होता है कि घर में भी बहुत घुटन है, कहीं ना कहीं उसका कारण हम होते हैं। जो व्यक्ति संतुष्ट है, पैसों के पीछे भागना बंद कर चुका है और जो अपने गुणों को पालने पोसने में लगा है, मुझे लगता है कि उसके लिए घर ही स्वर्ग है। तो ये कहते हैं कि शहर के पार्क में उमड़ी भीड़ रही थी बता कि आजकल घर हैं कितने घुटन भरे, कितने घुटन भरे, कितने घुटन भरे। तो मित्रों, अपने घर को सुंदर बनाइए, उसके वातावरण को महकाइए, चमकाइए। और एक मुझे लघु कविता और बहुत अच्छी लगी कि बहुत मिले। आपने भी, आप जो लेखक हैं, आपका भी पाला पड़ता होगा कुछ ऐसे लोगों से कि ये मेरी कलम है जनाब, कठपुतली नहीं जो नाचेगी तेरे या और के इशारों पर। लिखती है यह मेरे अपने विचार, लिखती है यह मेरे अपने विचार, बहुत मिले। कौन मिले? यूं मत लिखा कर, यूं लिखा कर, ऐसा कहने वाले, ऐसा कहने वाले। तो मित्रों, जो आपको अच्छा लगे वही लिखिए और पाठकों का ध्यान अवश्य रखिए। और एक है नारी विमर्श की इन्होंने लघु कविता लिखी है कि खलती है इन्हें, शीर्षक है। तो सुनिए कि धर्म भी मजहब भी शब्द हैं पुल्लिंग, धर्म भी मजहब भी शब्द हैं पुल्लिंग, सृजन किया इसे पुरुषों ने, तभी तो तभी तो खलती है इन्हें, खलती है इन्हें महिलाओं की शिक्षा दीक्षा और आज़ादी। और अब मैं आखिरी पढ़ना चाहूँगी कि कैसे कैसे हैं लोग, बड़े अजीब हैं वे लोग, चिढ़ जाते हैं जो जानवर कहने से।
बड़े अजीब हैं वे ये लोग, चिढ़ जाते हैं जो जानवर कहने से, हो जाते हैं जो फूल कर कुप्पा शेर कहने से, नहीं है मलाल उन्हें जंगली होने का, भक्षक होने का। नहीं है मलाल उन्हें जंगली होने का, भक्षक होने का। कितना अच्छा इन्होंने देखिए प्रतीकात्मक मैंने कहा इसमें लघु कविताएं हैं, क्योंकि इंसान को जानवर कहोगे तो नाराज़ हो जाता है, शेर कह दोगे तो नाराज़ नहीं होगा। शेर बहादुर होता है लेकिन शेर हिंसक भी है। तो मित्रों, हिंसक ना बनिए, इंसान इंसान को इंसान ही बने रहना चाहिए। यही संदेश है इन कविताओं का। शुक्रिया दोस्तों, फिर मिलेंगे अगली कड़ी के साथ। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। धन्यवाद।